नमस्कार दोस्तों, एनसीबी ने Aryan Khan को जब से अरेस्ट किया है तब से लगातार कई चौंकाने वाले राज बाहर आ रहे हैं। अभी दो दिन से जो है अनन्या पांडे से पूछताछ चल रही है, कल भी उससे पूछताछ हुई और इसके अलावा भी कई स्टार किड्स हैं जो एनसीबी की रडार पर हैं। लेकिन अब एनसीबी को जो कनेक्शन मिला है वो वास्तव में हैरान करने वाला है। पिछले डेढ़ साल से एनसीबी ने बॉलीवुड से कई नशेड़ियों को पकड़कर जेल में डाला है, जिनमें सबसे पहला नाम आता है Riya Chakraborty का। रिया के बाद में कई लोग एनसीबी की चपेट में आए। रिया के अलावा एनसीबी ने अभी एक डेढ़ महीने पहले अरमान कोहली को भी गिरफ्तार किया था। Riya Chakraborty, अरमान कोहली और Aryan Khan तीनों को अलग-अलग समय पर गिरफ्तार किया गया था और अलग-अलग केस में। पहले इन तीनों केसेस में कोई भी कनेक्शन नहीं था, लेकिन एनसीबी की जांच के अनुसार जो बातें पता चली है वो काफ़ी हैरान करने वाली है। एनसीबी को जांच में पता चला है कि Riya Chakraborty, अरमान कोहली और Aryan Khan का केस एक दूसरे से लिंक है। जी हाँ, Aryan Khan का Riya Chakraborty से भी कनेक्शन है। Aryan Khan रिया को बहुत पहले से जानता है और ये उससे जो है कई बार ड्रग्स ले चुका है। यानी Aryan Khan जो है वो Riya Chakraborty का कस्टमर है, जो रिया से समय-समय पर ड्रग्स लेता रहता था। इसके अलावा Aryan Khan ने जो है अरमान कोहली से भी कई बार ड्रग्स खरीदा है। एनसीबी ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि Riya Chakraborty और अरमान कोहली दोनों जो है ड्रग पेडलर हैं और Aryan Khan जो है इन दोनों से ड्रग्स खरीद चुका है। एनसीबी ने अपनी रिपोर्ट में ये भी कहा है कि आर्यन और Riya Chakraborty एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक हैं और एक दूसरे को ड्रग्स से भी अलग ये दोनों पर्सनली भी जानते हैं। आर्यन अगर रिया का दोस्त है तो आर्यन को सुशांत केस के बारे में भी काफ़ी जानकारी होनी चाहिए। रिया सुशांत के पैसों पर ही ऐश कर रही थी, ये हर कोई जानता है। पूरे बॉलीवुड को पता है कि रिया को सुशांत से कोई प्यार नहीं था और सिर्फ सुशांत का शिकार कर रही थी। ऐसे में Aryan Khan का Riya Chakraborty से कनेक्शन निकलना वाकई में हैरान करने वाला है। रिया एक ड्रग पेडलर है और पूरी मुंबई में वह ड्रग सप्लाई करती है। आर्यन का उससे ड्रग लेना एक गंभीर विषय है। सीबीआई को चाहिए कि वह Aryan Khan से पूछताछ करे कि वह सुशांत केस में क्या-क्या जानता है। मुझे लगता है आर्यन जो है सुशांत केस में एक बड़ा रोल प्ले कर सकता है। वह रिया के बारे में काफ़ी कुछ जानता है जो सुशांत केस में काम आ सकता है।